नमस्कार, मैं हूं पूजा चौधरी और आप देख रहे हैं HM News. आए दिन किसी न किसी फिल्म को लेकर विवाद होता रहा है। अब फिल्म Muhammad the messenger of God सुर्खियों में है। महाराष्ट्र के उद्धव ठाकरे ने केंद्र सरकार से इस फिल्म को बैन करने की मांग की है। Muhammad the messenger of God film के खिलाफ मुंबई की मुस्लिम संस्था रजा एकेडमी ने शिकायत की थी, जिसकी शिकायत पर उद्धव सरकार फौरन एक्शन में आ गई और केंद्र सरकार से फिल्म को बैन करने की मांग कर दी। आपको बता दें कि Muhammad the messenger of God film की कहानी पैगंबर मुहम्मद के बचपन के इर्द गिर्द की है। यह फिल्म मुस्लिम देश ईरान में बनी है। आगामी इक्कीस जुलाई को रिलीज होने वाली है। जब से इस फिल्म को हिंदी में डब कर हिंदुस्तान में रिलीज करने की खबर आई, तब से ही मुस्लिम संगठन रजा एकेडमी ने इसका विरोध शुरू कर दिया। आपको बता दें कि रजा एकेडमी की शिकायत को संज्ञान में लेते हुए महाराष्ट्र के गृह मंत्री अनिल देशमुख ने केंद्र सरकार को एक पत्र लिखकर फिल्म पर बैन लगाने की मांग की है। रजा एकेडमी और उद्धव सरकार का मानना है कि इस फिल्म से धार्मिक भावनाएं आहत हो सकती हैं और कानून व्यवस्था भी बिगड़ सकती है। इसी प्रकार की बड़ी खबरों में बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।